हेलो दोस्तों, आप सभी के साथ बात करेंगे यहाँ पर एक ऐसे शानदार स्टॉक के बारे में जिसके अंदर हमें लगातार बड़ी गिरावट होते हुए नज़र आ रही है एंड ये स्टॉक आगे भी गिरावट को कंटिन्यू कर सकता है। तो आपके पास दोस्तों शेयर है तो आप सावधान रहिए और आप खरीदने के लिए भी इंटरेस्ट दिखाना चाहते हैं तो पूरे डिटेल देखकर इस कंपनी के अंदर डिसीजन लेना। जिस कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ उसका नाम है देखिए नायका, जिसके अंदर अभी हमें लगातार बड़ी गिरावट ही देखने को मिल रही है। आप देख सकते हैं जब से इसकी लिस्टिंग हुई है तब से इस स्टॉक ने अब तक 60% के करीब की गिरावट को यहाँ पर कंटिन्यू किया है एंड आगे भी इसमें गिरावट इसलिए देखने को मिल सकती है क्योंकि आज भी ये स्टॉक नायका का जो हमें बड़े वैल्यूएशन पर देखने को मिलता है, यानी कि महंगे। अब यहाँ पर आपको बता दूं, जब इसका यहाँ पर हमें जो IPO आते हुए नज़र आया था तब इसके अंदर प्रीमियम पर लिस्टिंग हो गई और लगातार लोगों ने इसको डिमांड कर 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 इसकी वैल्यू बढ़ा ली है और आगे जाकर ये हमें यहाँ पर देखने को मिला है गिरावट के अंदर, क्योंकि देखिए इसका वैल्यूएशन इतना महंगा हो चुका था। आप इसका फिफ्टी टिक हाई देखेंगे तो ढाई हज़ार रुपये का, और आज देखिए ये कंपनी कहाँ पर है और ये टॉप यहाँ पर महंगे वैल्यूएशन वाले कंपनियों में आती थी। यहाँ पर आपको बता दो इसका वेटेज कम होने के पीछे एक तो इन्फ्लेशन का बढ़ता हुआ परफॉर्मेंस आप देखेंगे तो अच्छे से अच्छे इंडस्ट्रीज़ को यहाँ पर इन्फ्लेशन बीट कर रहा है और उसका हमें काफ़ी बड़ा इम्पैक्ट हर किसी सेक्टर पर देखने को तो मिल ही रहा है। और ये जो ई कॉमर्स वेंचर है नायका ब्यूटी के रिलेटेड जो बिजनेस करता है, इसके अंदर भी वैसा ही हमें प्रेशर नज़र आता है। मैं आपको कुछ अभी फंडामेंटल के भी डिटेल्स बताता हूँ इस कंपनी के। आप इसकी लिस्टिंग देखिए कब हुई थी। ये कंपनी यहाँ पर जो लिस्टिंग नवंबर महीने में 2021 को आई थी, एक साल के करीब का इसको टाइम पीरियड हुआ है और कहाँ से कहाँ तक शेयर पहुँच गया था। अब इसके डिटेल को हम अंडरस्टैंडिंग कर लेते हैं, एक एक पॉइंट को देखना। यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं नायका के जो बिजनेस की बात करें तो beauty, personal care and fashion product यहाँ पर इसके जो भी सेलिंग के अंदर इंक्लूड है। आप इसके फंडामेंटल के डिटेल देखना चाहे तो कंपनी का मार्केट कैप है 46,667 करोड़ का और जितना बड़ा मार्केट कैप है उतना तो वैल्यू इसके आर ओ सी ई में एंड आर ओ ई में भी नज़र नहीं आता है। और ऐसे कंपनी के अंदर ये चीज़ें दिखाई देनी चाहिए, तब जाकर हम यहाँ पर समझ पाएंगे कि कंपनी में भी एंड कंपनी के शेयर प्राइस में भी पावर है। आप देखिए, आपको जैसे मैं बताता हूँ हर किसी कंपनी के बारे में, जब इसका आर ओ सी ई क्यू दिखाता हूँ उसके अंदर वेटेज है, पावर है बहुत ज़बरदस्त। ये जो रेशियो होते हैं कुछ कुछ यहाँ पर हम जो देखते हैं उनके अंदर बहुत कुछ हमें यहाँ पर सीखने को मिलता है।
आप देख सकते हैं इतना अच्छा मार्केट कैप होने के बावजूद भी आज भी इसका रिटर्न ऑन इक्विटी खाली फोर का है, इसलिए ये कंपनी कहाँ ना कहाँ कम देखने को मिल रही है और इसी का तो प्रेशर इस स्टॉक पर हमें देखते हुए आप पूरी तरीके से समझ सकते हैं। अभी मैं आपको इसके कुछ डिटेल और बताता हूँ बैलेंस शीट के बारे में भी। आप इसका रिजर्व फंड देखेंगे तो अभी इसके पास है एक हज़ार दो सौ नब्बे करोड़ का रिजर्व फंड। बोरोइंग देखेंगे तो इसके पास 600 करोड़ के करीब की बोरोइंग है अभी फ़िलहाल। यहाँ पर आप देख सकते हैं कर्जा भी है काफ़ी अच्छा है। एंड इसके अंदर जैसे यहाँ पर हम प्रमोटर के डिटेल्स को देखें तो नायका के अंदर यहाँ पर प्रमोटर लगातार स्टेक कम करते हुए नजर आ रहे हैं। आप देख सकते हैं 52.56, 52.43, 52.41, 52.38, ये जो आप शेयर होल्डिंग देखेंगे ये कम हो रही है, ना कि बढ़ रही है। और इसलिए जब जब प्रमोटर लगातार पर क्वार्टरली बेसिस पर अपने ही कंपनी के शेयर बेचकर निकलते हो तो निवेशक भी निकलने की कोशिश करेंगे ना। आप चाहे तो देख सकते हैं इसके अंदर एफ I S के पास अभी छः परसेंट है और यहाँ पर डी I S के पास तीन परसेंट स्टेक देखने को मिलता है। और सबसे ज़्यादा स्टेक पब्लिक ही खरीद कर बैठी है और आप देखकर अंडरस्टैंडिंग भी कर सकते हैं। अभी इसके अंदर कुछ जो हमें गिरावट देखने को मिल रही है उसके पीछे काफ़ी बड़े रीज़न जो मैंने आपको हाईलाइट कर कर बताए। जैसा हाल जोमेटो का हुआ वैसा ही नायका का भी हमें देखने को मिल रहा है, क्योंकि नायका का शेयर ऑलमोस्ट यहाँ पर हमें जो 52 लो बनाते हुए देखने को मिल रहा है, तो इसकी गिरावट हम कह सकते हैं कि 67% तक की अब तक देखने को मिली है। और जेपी फाइनेंस का भी कहना है कि जो यहाँ पर इसके ऊपर प्रेशर है, एक तो इन्फ्लेशन का भी है और सेलिंग भी, क्योंकि महंगे वैल्यूएशन पर किसी भी कंपनी को कोई खरीदता नहीं, उल्टा यहाँ पर बेचकर लोग निकल जाते हैं। तो आप थोड़ा इस कंपनी पर नज़र रखिए, आपको और भी बड़ी गिरावट ये कंपनी दिखा सकती है। अभी जिनके पास शेयर अवेलेबल है वो ज़रूर यहाँ पर लॉस में बेचने की ज़रूरत नहीं। अब क्या होता है, लॉस, आप ज़्यादा लॉस में होंगे, कोई निवेशक लालच में आकर टॉप पर खरीद कर बैठ जाते हैं और फिर वो यहाँ पर परेशान होते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप नायका के अंदर लॉन्ग टर्म का निवेश करना चाहते हो तो आप कंटिन्यू कीजिए लॉस में भी, नहीं तो आप एग्जिट कर कर निकल सकते हैं। देखिए वैल्यूएशन महंगा है और आप सिचुएशन भी देख रहे हैं तो उस हिसाब से करेक्शन हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं इसके अंदर। और इसका चार्ट पैटर्न भी ऐसा अवेलेबल नहीं है लॉन्ग टर्म का जिसको यहाँ पर हम ऑब्जर्व कर कर कह सके कि नायका हाँ इतना परसेंट तक गिर सकता है बोलकर, क्योंकि अभी नई कंपनी है तो नया परफॉर्मेंस अपना दिखाएगी, कोई नया लो बनाएगी, कभी नया हाई बनाएगी। आप यहाँ पर इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। Thank you.